So hey guys, welcome to Exam News and welcome to class 10th and 12th students. Guys, आज की जो न्यूज़ है ना वो काफी ज्यादा शॉकिंग है, बहुत ज्यादा शॉकिंग है, क्योंकि जो चीजों पे हम आज डिस्कस कर रहे हैं ना कि Term 1 का Weightage कितना होगा, Term 2 का Weightage कितना होगा, ये ऑलरेडी CBSE ने क्लियर कर दिया था। और कब क्लियर किया था, सबसे पहले तो ये देखो, सबसे पहले तो हम हैं लाइव मिंट, अ, न्यूज के ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो ऑब्वियस सी बात है पक्की खबर होगी। दूसरी चीज यहां पर तुम्हें जो सबसे जरूरी चीज देखने वाली बात ये आ रही है कि यहां पर आ जाओ, पहले हम देखते हैं ये न्यूज है कब की गाइस। तो न्यूज देखो ये आई थी 24 दिसंबर 12 बजे, है ना, 24 दिसंबर को ये न्यूज आई थी, यानी 24 दिसंबर 2021 को आई थी। गाइस ये न्यूज पुरानी है, बट इसमें जो फैक्टर्स लिखे हुए हैं ना वो आज के टाइम को बहुत ज्यादा अफेक्ट करते हैं, खासकर हमारे Weightage सिस्टम को लेके कि Term 1 एंड Term 2 का Weightage क्या होने वाला है। जहां हमारे स्टूडेंट्स अभी परेशान हैं बेस्ट ऑफ आइदर टर्म को लेके, वहीं यहां पर मैंने देखा और बहुत शॉकिंग न्यूज थी यार कि कोई इस बारे में बात क्यों नहीं कर रहा। एंड इसके अलावा एक और चीज मैं बताऊंगा जो कि बहुत ही गलत हो रही है यूट्यूब पे, मैं बताता हूं कुछ देर, देर में तुम्हें, जस्ट वन सेकेंड। यहां पर देखो एक चीज लिखा हुआ है एंड हाँ, इस चीज को समझो ध्यान से, मैं थोड़ा सा इसे बड़ा कर दूं ताकि तुम लोगों को इजीली दिखाई दे ये, ठीक है। इस चीज को समझो बहुत ध्यान से देखो और ताकि पूरी बात तुम्हें समझ में आए कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है CBSE में। The Central Board of Secondary Education CBSE has conducted the term 1 board exam in November या दिसंबर, ठीक है, जो कि हो चुका, and the result likely to be in January, जिसका पूरा काम खत्म हो चुका है। And the term 2 is likely to be held between March and April. March and April जो कि एग्जाम हो गया। आगे की लाइन गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, it will have a higher weightage in the result, यानी CBSE ने लास्ट दिसंबर में ही क्लियर कर दिया है, सॉरी नवंबर में ही क्लियर कर दिया है कि जो Term 1 एंड Term 2 का Weightage होगा उसमें Term 1 का Weightage कम लिया जाएगा और Term 2 का Weightage ज्यादा लिया जाएगा। अब ये अभी की प्रॉब्लम तो है नहीं गाइस, CBSE ने बहुत ही ध्यान से देखो, it will have a higher weightage in result, यानी जो हमारा Term 1 होगा इसका Weightage कम होगा और जो Term 2 होगा इसका Weightage तुम्हारे फाइनल रिजल्ट में ज्यादा लिया जाएगा। एंड गाइस इसीलिए CBSE अभी के टाइम पे Weightage सिस्टम के बारे में कुछ भी डिस्कस नहीं कर रही है। ये न्यूज बहुत पुरानी है, बट I think पता नहीं तुम में से कितने लोगों को पता थी या नहीं पता थी, बट स्टिल मुझे बहुत शॉकिंग लगा ये देखकर, क्योंकि यार ऐसा पहले से ही क्लियर है और हम इस बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि ये होना चाहिए, ये होना चाहिए। हालांकि मैं पूरी तरह से सपोर्ट कर रहा हूं तुम लोगों को बेस्ट ऑफ आइदर टर्म को लेके, जो मेरे ट्विटर अकाउंट पे जाकर चेक भी कर सकते हो, मैंने ट्वीट भी कर रखा है। एंड कहना चाहूंगा तुम लोगों से कि ज्यादा से ज्यादा रीट्वीट करो। मेरा ट्विटर अकाउंट है S U R Y A zero three one five and Instagram पे भी मुझे मैसेज कर सकते हो। इसके अलावा बच्चों एक चीज और मैं तुम्हें यहां पर दिखाना चाहूंगा, जल्दी से देखो, ये लास्ट वीडियो जो मैंने कल रात में एक लास्ट वीडियो डाली थी, good news CBSE result official update evaluation process, कंप्लीटेड। ये वीडियो है ना, और इस वीडियो में मैंने ये भी बताया है कि टर्म 1 का टर्म, अ, क्लास टेंथ का रिजल्ट बाद में आएगा और ट्वेल्थ का पहले आएगा। एंड मैंने ये वीडियो डाली है 14 घंटे पहले। एंड कुछ यूट्यूब, यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने ये वीडियो भी 1-2 घंटे पहले डाली है और वो ऐसा दावा कर रहे हैं कि पहली बार उन्होंने यूट्यूब पर ये वीडियो डाली है। So guys I request to them कि पहले जाओ और इस वीडियो को देखो, ये बात 14 घंटे पहले ही Exam News के चैनल पे ऑलरेडी बता दी गई है गाइस। तो आई एम प्राउड माई सेल्फ, होता है प्राउड क्योंकि हम जो कर रहे हैं वो सबसे पहले दे रहे हैं और इसके बावजूद भी लोग दावा करते हैं कि भाई उन्होंने ही सबसे पहले पूरे यूट्यूब पर, बिल्कुल ओपनली कह रहे हैं, पूरे यूट्यूब पर उन्होंने सबसे पहले ये न्यूज दिया है। तो अच्छी बात है, आराम से दो, बट स्टिल प्रूफ यहां पर है, 14 घंटे पहले ऑलरेडी ये वीडियो आ चुकी है। And thank you so much for supporting like this बच्चों। एंड इसके साथ एक चीज और बच्चों कि सब चीजें CBSE ने ऑलरेडी क्लियर कर दी है, बट स्टिल हमें बेस्ट ऑफ आइदर टर्म चाहिए, चाहिए या नहीं चाहिए कमेंट करके जरूर बताना। तो इसके लिए मुझे Instagram एंड Twitter पे फॉलो कर लो जल्दी से, और तुम चाहो तो Instagram पे मुझे डीएम भी कर सकते हो। And my Instagram and Twitter is S U R Y A zero three one five guys. तो मेक श्योर ज्यादा से ज्यादा जो हमारी बात है बेस्ट ऑफ आइदर टर्म की, वो ज्यादा से ज्यादा CBSE तक पहुंचाने के लिए जो मैंने ट्वीट किया है उस पर रीट्वीट करो, बार-बार रीट्वीट करो ताकि वो बात CBSE तक पहुंचे, अदरवाइज उस ट्वीट का कोई फायदा नहीं है। और मैं फिर से कह रहा हूं, मैं हर तरह से तुम लोगों का सपोर्ट करने के लिए तैयार हूं। कमेंट सेक्शन में बताओ क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। कोई अगर यूट्यूबर बच्चों के सपोर्ट के लिए कोलैबोरेशन भी करना चाहता हो, so make sure most welcome. आइए मिलते हैं और बच्चों को बेस्ट ऑफ आइदर टर्म दिलाते हैं गाइस। सो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर जैसे ही कोई न्यू अपडेट आती है। Till then good luck and don't forget to like, share and subscribe. Subscribe करना एंड वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि सारे बच्चों तक ये बात पहुंच जाए। शॉकिंग थी मगर कोशिश करते रहना चाहिए, बेस्ट ऑफ आइदर टर्म से कमेंट भर जाना चाहिए गाइस। Good luck.